नमस्कार दोस्तों, जिंदगी के जो एक समुद्र है उसको जीने के लिए हमको हमेशा देखकर एक एक कदम आगे बढ़ानी होगी और अपन को उस पहाड़ पे जाना होगा और उस पहाड़ को दिखाने के लिए हमें गुरु चाहिए। तो ऐसे ही गुरु हमारे ज़िंदगी में है और उस गुरु का नाम है श्री श्री विवेकानंद जी, जिनको हम सभी हमेशा प्यार से श्री Vikekanandaswami जी बुलाते हैं। उनकी आज जन्मदिन के अवसर पर हम ये बोलना चाहते हैं कि उनकी एक सोच थी, वो हमेशा बोलते थे कि हर किसी इंसान, वो भारत से हो या भारत बाहर से हो, उसको आलस से त्याग करनी चाहिए। आज कल परसों की सोचना नहीं चाहिए, अभी खुद को उठकर बोलना चाहिए कि सो यंग, जो करोगे तुम वही होगा, जिस तरह की तुम्हारी करनी होगी उसी तरह होगी। तुम फालतू में बैठने से ज़्यादा अच्छा हो कि कुछ समय फुटबॉल खेलो, अपने शरीर को सशक्त करो, अपने मांसपेशी को लोह पथ कठिन करो, इससे तुम्हारी और देश की बहुत ही उन्नति होगी। तुम हर किसी काम को निर्भरता के पूर्वक करो। आलसपंथी जीवन का एक अभिशाप है जो कि सिर्फ आता है जाता नहीं। सिर्फ तुम ही हो जिसको वो निकाल सकते हो इस आलसपंथी से। भगवान की तरह थे विवेकानंद जी, क्योंकि उनकी सोच ही हमें विश्व के उदरबार पर सम्मानित करती है। आज भी शिकागो की उस भाषण समारोह की याद आ जाती है जो उनकी फर्स्ट स्पीच थी, जिसमें वो बोले थे कि मेरे विश्ववासियों, और जिसको सुनने के बाद हर कोई बाहर के न्यूयॉर्क के आदमी खड़ा होकर उनको संबोधित किया था। और हम सभी विश्ववासी उस उस तस्वीर को देख नहीं सकते, लेकिन उस स्पीच को पढ़ने के बाद हम गर्व से बोल सकते हैं कि विवेकानंद जी हमारे ऐसे स्थान से हैं और हम ऐसे गुरु को पाने से हम अपने आप को गर्वित करते हैं। और इसी बात के साथ हम उनको उनके जन्मदिन के अवसर के ऊपर शुभकामनाएं देते हैं और हम सब उनके तरह श्रेष्ठ व्यक्तित्व बनने की आशा करते हैं। धन्यवाद।